आम्रा इतिमोद्धे शेल आई कॉंपेर दी टु आसामाज डे ती सॉनेट नमबर 18 कॉंपोस्ट बाई विलियाम सेक्स्पियर एटा नी आम्रा आलाचुना कुरेची डिटेल्स, एनलेसिस, और एक्स्प्रेनेशन करा होई चे और आप ट्राइड माई बेस्ट टो एक्स्प्रेन दा सॉनेट इन दा मोस्ट लुसीड वे एभा पॉसेबल टु यू जाए हो तो इबर आम्रा आलाचुना कॉर्बो जे एक कोभितार थेके संभाब्व किधर नेर प्रोष्णcem हो थे पारे ाम्रा अभार आल प्रोष्णुटुख कै निए यू टिवालाचुना कुर्भो तल्फ़ एक्स्याने प्र ट्वमितो जे क्रोश्णुटी आम्र 혼वलाची नम्रू रिखेची प्रोष्णुगूर्प्रेफ़ेंसिर भीत्तिते ले इयुक्षे में शरकम ओबरल कीछ प्रोष्ण आमिकने सेट कुरेची तो भी प्रोष्ण गुलो जो थिस्ट इतात पुर्य पुल्णों पाइमपर्ट- इड़ और इड़ वर्दी अफ कमी प्रोष्ण गुलो आसारमतो जो दियो आमी ए वीडियो टी तुरी कुरची, keeping in mind the syllabus of class 12. But apart from this fact, the other people who are interested in literature and sexpire and sonnets, this video could be useful for them as well. तादो जन्नो ए वीडियो टा यूसफुल बोले प्रमानित हवे बले मने कुरची. Anyways, sonnet 18 ते केचे प्रथम प्रोश्नो टी एखने आमी रेखी जीशेटा होलो, substance और theme of the sonnet, तर मानि एखाने students रा नीजी दिरके, माना तोम्रा कोबेतर इर substance और theme एर जन्नो प्रिपियार कुरबे जे. जे कोबेतर इर substance और theme की, एटा घिरिया अक्टा प्रोश्न आसते पारे, निजी के प्रुश्टूत करो, तर में आनेक्गोलो प्रोश्नेर उट्तोर ज्यावरखेतर इर नीजी के प्रोश्नट कुरे फिलते पारे, here I would like to suggest the students to memorize at least the initial lines and the lines which come at the end of a particular poem. शाम्भ फोले तोम्रा कोवितार इंस्पोर्टेन लाएन्स गुलो अंत्त तुपक के फास्ट एन्जा, लास्ट एन्जा, फास्ट लाइन, लास्ट लाइन एक लो जुतार सम्भ मुखस्तोकार चेश्टा कुले बाद माईन्डे राहाट चेश्टा कुलेबे एरफवले की हवे तोम्हे जखन प्रोषण उक्त अच्छा, तीतियो प्रश्ण चिलो, what does the first line or initial line of the sonet suggest? एटा, तीतियो प्रश्ण, what is the poet's opinion about his friend's beauty? कोभी तार बंदोर संदर्जर संपर्के की मतामोत पोशन करेचेन? कोभीर मते तार बंदोर संदर्जर जगामोन? कोशेन नमबर 4, why does the poet not want to compare his friend to a summer's day? अथा प्रश्ण डेभविवास्ते पारे, what are the drawbacks of a summer day for which the poet doesn't want to go for a comparison between them? कोशेन नमबर 5, what does the phrase eye of heaven refer to and which figure of speech has been used here? कोशेन नमबर 6, what does the poet mean to say by thy eternal summer? बाइ दाइ एटर्नल समर एफ्रेस टी बेभर करा मुद्दी दिये, what does the poet actually mean to say? और what does he indicate? और why does he call it eternal? तीनी समर के एखने इटर्नल बुलचेन कानो? ओके, now moving to the next page. दित्यो पेजे जश्रमस्त प्रश्ण गुल रोचे तर्मृत्यों नमबर 7, हाव हाज डेथ बीन डेस्क्राइब हीर एको भी ताइ मिट्ट के कि बहुँ डेस्क्राइब करा होए जे हैं जोदी परबुट्यों शूटी ना था के जे हाज एनि फिकर फिस फिगर भी बिश्व टाखने उल्लेक करवे जोदी मित्तुर बोन ना जानते चाहा होए कोभी ताटिर नीरिखे वाट रोल विल दे प्लेस हो ताहले कोभी लाइन गुलो जोदी इटार्णन होए ताहले तरह की भूमी का पालन कुरबे अच्छा क्वेशिन नामबर नाइन वाट दस दा कॉन्क्लोडिंग कापलेट साजेस्ट इन दा सॉनेट ए सॉनेट टा जे कॉन्क्लोडिंग कापले कोभी ताहर इंपोर्टन लाइन गुलो थेकव प्रोष्ण आसे शेजन नो शेगलोर एक्स्प्रेसन निया आमादर के पुस्टु तताह वे तल एक्सप्रेन था फालुएंग लाइन भाफ्रेजेस निमनोक तो ये लाइन भाफ्रेजेस्ट गुलोर एक्स्प्रेनेशन गुर्ट तो वा तात्पर जुब प्राशंगी कोता इबाँ किछु डावते जोगती कोता हूँ आमदर के बूशता हावे so here I am mentioning some of the important phrases and lines from the poem okay jamon darling birds of May what does it refer to summer's lease बुलते की बुझाच्चे eye of heaven इतर बुलते की बुझाच्चे nature's changing course untrimmed एकने what does nature changing course referred to and why is it untrimmed moving to the next one die eternal summer question may come that what does eternal summer mean here what does it eternal summer mean here or what does the poet mean by eternal summer you can eternal summer will they keep which actually why is the summer eternal eternal it can summer eternal cano by can a summer shop that a key or to be very to hollow it like a connection to summer software that are usual or to be I will tell you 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 the last line of the sonnet so long lives this and this gives life to thee eternal explanation with your friends with your classmates and subscribe this channel and press the notification bell so that you get the new videos whenever I upload any thank you so much for watching